तो वेल्कम टू रॉक मल्यास किचन और जैसे कि आप देख रहे हैं यह जैक फ्रूट है और मैं आज कहल ना जैक फ्रूट का बहुत रेसिपिस बना रहा हूं हम लोग ने पेट से निकालाथ और सीधा हम लोगने इसको कट किया हूंए और क्योंकि यह जो है ना इसिफ बारिश के टाईम पर मिलता है जाक फ्रूट सारी साल नहीं बनता है तो प्रिजर्व इट फॉर नॉन सीजन के टाइम पर अगर हम लोगों कुछ खाना है ना तो हम लोगों कि इसको प्रिजर्व करने के लिए हमें उसको नमक पूरा डालके रखना पड़ेगा जैसे आपने सुनाई होगा नमक में डालके रखते हैं और तकरिबन एक-दो साल य करने से लिए कम से कमना दो से तीन हात में जितना आता है न उतना डालना पड़े और इसे मिक्स करो ठीक है बारिक इसे मिक्स करो सिंपल है कोई प्रब्लम नहीं है जैसे कि यह मेरा बहुत फेवरेट डिश है यह अभी क्यूंकि मिल रहा है अब हम लोग प्रिजर्व कर रह के लिए तो अभी इसका वो नमक डाला हुए ना तो उसका पाने निकलना चाहिए ना तो इसके लामें बड़ा सा पत्तर रखना पड़ेगा पत्तर का वाश के हुआ है और यह ग्रैंडिंग का पत्तर है एंटिक बहुत साल पुराना है जैसे आप देख सकते हो इसको इसके के लिए 24 आश इसको रखना पड़ेगा उसका वो पाने निकलता है उसके बाद में क्या कैसे बनता है मैं आपको दिखाता हूँ ठीक है मैं आपको दिखाता है कि मैरनेशन होके एक दिन हो गया वाज उसका सेकेंड स्टेप है तो हम पत्तर को इसमें से निकालना है ठीक है और मेरे साथ ब्रुनो भी इदर है और यह पूरा कर्में पेले हाथ को क्लीन करना है हाथ में थोड़ा पानी नहीं होना चाहिए पानी बोलेगा तो यही नमक है ठीक है अब एक दिन इसको मैरनेट करके रहता था तो अभी इसको क्या करना है इसको इसमें डालना है तो अभी इसको जाप डालना है इसको कम्प्लिटली स्क्वीज करना है देको नमक निकल रहा है देको तो बोल रहा है कि देदो इसको एस पानी कम्पीट जाना पड़े रटीके, बड़ा दूसमें पानी नहीं रेना चाहिए पानी करना पड़े रटीके, थोड़ा दे रेना नहीं चाहिए, थोड़ा अपना स्ट्रंग्स लगाँ इतना पानी निकल गया इसको यह भी बर गया इतना पानी नमक पूरा थीके अब इतना जार के लेना मैंने नमक डालना पड़ेगा नमक जो है न यह नमक यूज़ करना पड़ेगा रॉक सॉल्ट चीके रॉक सॉल्ट यूज़ के अज़र बहुत अच्छा है सस्ता भी और अच्छा भी है नहीं तो टाटा नमक यूज़ कर सकते हो अब तो नहीं को चाहिए इसको आप प्रिजर्व करके कम से कम एक साल तक प्रिजर्व करके आसकते हैं आपको बस इसमें से रखकर निकार एक अब नमक हो गया और अभी थोड़ा पानी डालना है क्या कि इस अब पानी और अब इसमें पानी पुर डाल दिया नमक भी डाल दिया दिया ग्लास्टिक डालना है कि हवा नहीं जाना है एक शूर कि पूरा टाइट हो थोड़ा कि नहीं नहीं जाना है इसको रस्षी से कोई रस्षी लेलो को इसको ताइट करते पालना है तो अब आपने देखे हैं मैंने इसको कंप्लीट टाइट तर्गे से बांदा हुआ है अभी शिर्फ इसका ही जिकामे बस कंड़ा दो और कई भी से इस्टर कपे रख दो ठीक है और मोस्ट इंपोर्टेंट है कि जब आप इसका तरी बनाते हो ना तो एक दिन पहले निकाल प पानी में रख दो और जो भी रेसीपी बनाने से पहले और रेसीपी बनाने के बाद नमक दाले एक देम चेक करो क्योंकि यह अरड़ी नमक में है तो स्वाद अनुस्वरा नमक रिजस्ट कर सकते हो ठीक है ना तो यह भी बन गया और यह भी एक साथ चल्वेटों इसकाने अधिक देख रहे ना रहे इसमें दो है इसमें आफिव आखिए तो आफिए तो आफिव दैक कुछ देखिए ना यह वो इसमें आफिए यह वाय बाद आए